प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रेडियो पर प्रसारित होने वाले प्रोग्राम मन की बात के आने वाले रविवार यानी कि 30 अप्रैल को 100 एपिसोड्स पूरे होने जा रहे हैं। इस बारे में बात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, इस कार्यक्रम के 100 एपिसोड्स पूरे हो रहे हैं और हमारे यहाँ सेंचुरी का महत्व अलग होता है।
बात के 100 एपिसोड पूरे हो रहे हैं। आप सभी के आशीर्वाद, आप सभी के स्नेह और आपके योगदान की वजह से ही मन की बात आज इस मुकाम तक पहुंचा है। मध्य प्रदेश के अनेकों लोगों की उपलब्धियों का जिक्र मैंने मन की बात में किया है। यहाँ के लोगों की लाखों चिट्ठियां और संदेश भी मुझे मिलते रहे हैं। इस बार रविवार को मन की बात में फिर आपसे मिलने के लिए मैं भी बहुत इंतजार कर रहा हूं, क्योंकि सेंचुरी है ना, और हमारे यहां तो सेंचुरी का जरा महत्व ज्यादा ही होता है।
एक सर्वे में ये सामने आया है कि 23 करोड़ लोग नियमित रूप से कार्यक्रम को सुनते हैं, जबकि 41 करोड़ लोग कभी-कभी सुनते हैं। मन की बात 22 भारतीय भाषाओं और 29 बोलियों के अलावा अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, इंडोनेशिया, तिब्बती, बर्मी, बलूची, अरबी, पश्तू, फारसी, दारी और स्वाहिली को छोड़कर 11 विदेशी भाषाओं में भी प्रसारित किया जाता है। इसके साथ ही मन की बात का प्रसारण आकाशवाणी के 500 से अधिक प्रसारण केंद्रों द्वारा किया जाता है। प्रधानमंत्री के मन की बात 3 अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया था और पूरे आकाशवाणी और डीडी नेटवर्क पर हर महीने के आखिरी रविवार को सुबह 11 बजे प्रसारित किया जाता है।